हलो प्रेंट्स वेल्कम बाक टो माझानल रुचिया जे की इजी रेसिपी आज में लेकर आई हूं टोपी डोसा यह सिंपल डोसा है जस्ट टोपी के फ़र्म में है मैंने यहां पे जो अपना डोसा बैटर बनाया है उसकी रेसिपी में शेयर कर दूंगी तो प्लीज आप उस अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसके अंदर पानी डालेंगे देखिए से अच्छे से मिक्स कर लिया है अब मैं इसके अंदर पानी डालूंगी पानी आप थोड़ा-थोड़ा करके डालिए मेरा यहां पे करीब पानी लिया है इसमें मैंने एक कप पानी आप बैटर की इसके हिसाब से पानी डाल दीजिए और इसे थोड़ा पतला ही रखिएगा यहाँ पर मैं अपना एक नॉनस्टिक तवा गरम करूंगी और उसके उपर इस तरह से हम पहले ओयल लगाएंगे ओयल लगाने के बाद हम इसके पानी के छीटे देंगे और फिर किसी साफ कपरे से हम इसको पहुंच लेंगे हमने अपनी गैस की जो फ्लेम है वो लो मीडियम पे रखना है हमें बहुत तेज आंच नहीं करनी है इसकी हमें लो मीडियम पे रखना है इसको होना चाहिए बहुत गाड़ा बैटर होगा तो फैलेगा नहीं इस तरह से देखिए हम अपने बैटर को डालेंगे और एक ही डारेक्शन में हम इसको अंदर से बाहर की तरफ यू राउंड राउंड घुमाएंगे इस तरह से मैंने गैस लो मीडियम रखी है बहुत कम भी नहीं करनी है बहुत तेज भी नहीं करनी है हमें हमें इसे ऐसे ही यह देखिए यह जो ब्राउन कलर इसमें आने लगा है घबराने की बात नहीं यह कोई जल नहीं रहा है यह हमारा क्रिस्प हो रहा है हमने तभी लो मी तरह से इसे हम अच्छी तरह से ब्राउन होने देंगे देखे बहुत अच्छी से ब्राउन हो रहा है अगर आपका बैटल काफी जादा गाड़ा हो गया है और वह नीचे नहीं फैल रहा है तो आप उसमें थोड़ा पानी डालीजे क्योंकि फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का होना आपड़ा ऊठीश जाचा कंट यहा ayam असानी होगी इस देखे यह इस तरह से हम रहाएं अब त्यार हो गया है अभी चाको की मदद से ऐक साइध से एस तरह से चाavor काटइए और पडे हातों से इसको हम टोपी का शेप देंगे इस तरह से है ऐसे ऐसे ब्राव करेंगे अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज सब्सक्राइब माच चाहिए